हे मार्शमेलोज, आज मैं आपके लिए एक्सप्लेन करूंगी एक ऐसी साउथ कोरियन फिल्म को जिसके अंदर हम बिल्कुल ग्वेदम की तरह अलग अलग एपिसोड्स में डरावने किस्सों के बारे में जानेंगे। इस फिल्म का नाम है ghost mansion, जिसे कई लोगों ने पसंद किया था। इसमें हम कुछ ऐसी स्टोरीज को देखेंगे जिन्हें देखने के बाद आपका डरना तो पक्का है। मेरी बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। दोस्तों, फिल्म के फर्स्ट सीन में हम एक लड़के को देखते हैं जो एक नए अपार्टमेंट में शिफ्ट हुआ था। इस लड़के का नाम था जीवू। दोस्तों, जीवू बाहर से इस पुराने और ऊंचे ग्वांगलिम मेंशन की फोटो क्लिक कर रहा था। वो इस पुराने मेंशन में सिर्फ इसीलिए रहने आया था क्योंकि उसके पास महंगा रूम खरीदने के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं बचे थे। वैसे तो जीवू वेबटून्स की स्केचिंग करने में बहुत अच्छा था, मगर काफी वक्त से उसे उसके दर्शकों को पसंद आने वाली एक तड़कती भड़कती स्टोरी की तलाश थी, बिल्कुल मेरी तरह। दोस्तों, जीवू ने इस मेंशन के बारे में ढेर सारी अफवाहें सुनी थी। इसी चीज के ऊपर एक नई स्टोरी लिखने के लिए वो यहाँ आया था। इसके बाद जब जीवू अपने कमरे को पहली बार अच्छे से देख रहा होता है तभी हम एक बच्चे को उसके पीछे खड़ा देखते हैं, मगर जब जीवू पीछे मुड़ता है तो वहाँ कोई भी नहीं था। उसके बाद जीवू इस मेंशन के मैनेजर से मिलता है और उससे इस मेंशन में घटी डरावनी घटनाओं के बारे में पूछने लगता है। क्या वो बात सच है? मेरा मतलब, क्या सचमुच इस मेंशन में भूतिया घटनाएं होते हुए देखा है? जीवू अपनी स्टोरी के लिए उसके जवाब को रिकॉर्ड कर रहा था। वो मैनेजर बड़े ही आराम से उसे बताता है, जैसे मानो उसे कोई डर ही नहीं था। वो जीवू को बताता है कि इस बिल्डिंग के बनने से पहले यहाँ एक ऑर्फनेज यानी अनाथ आश्रम हुआ करता था, जिसमें बहुत सारे बच्चे भी रहते थे। पर एक दिन जब वो बच्चे घर पे अकेले थे तभी उस ऑर्फनेज में आग लग गई थी और उस आग में जलकर सभी बच्चे यहीं जलकर मर गए थे। उसके बाद वो मैनेजर जीवू को एक हॉन्टेड स्टोरी सुनाने लगता है जो कि एक ऑथर के बारे में थी। फिर स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है और हम देखते हैं कि रूम नंबर 504 में एक ऑथर रहने आया था। उसका एक छोटा बच्चा भी था जिसके बार बार रोने की वजह से वो अपनी स्टोरी पे फोकस नहीं कर पा रहा था, इसीलिए उसे भी बिल्कुल बाकियों की तरह शांति से अकेले बैठकर स्टोरी लिखने का मन था। इस सीन में हम देखते हैं कि उसकी वाइफ उसे फोन करके उससे लड़ने लगती है क्योंकि वो उसे और अपने बच्चे को छोड़कर यहाँ आया हुआ था। और बातें करते करते अचानक उसकी वाइफ की आवाज ऐसी आती है जैसे कि उसमें किसी की आत्मा आ गई हो। दोस्तों, इस ऑथर के टेबल पे इतने सारे कॉफी कप्स रखे हुए थे जिन्हें देख के मेरी तो नींद ही उड़ गई। वो रात के वक्त कमरे में अकेला था। जैसे ही वो ड्रिंक ग्लास में डालता है तभी अचानक उसे नीचे कुछ बच्चों के भागने की आवाज आती है और वो नीचे कान लगाकर सुनने की कोशिश करता है। अगले दिन वो इस इंसिडेंट के बारे में उस ब्रोकर को भी बताता है, मगर ये ब्रोकर इन सब के बारे में पहले से ही जानता था। वो तो बस कैसे भी करके अपने कस्टमर को ये कमरा बेचना चाहता था। वो ऑथर जीवो को कहता है कि ज्यादा मत सोचो, इतना सस्ता कमरा तुम्हें और कौन देगा। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम उसी ऑथर को देखते हैं जो बाहर अपने लिए मेडिसिन लेने गया था। घर आकर वो अपना लैपटॉप टेबल पर खुला छोड़कर फ्रिज से पानी लेने जाता है, मगर जब वो पानी लेकर कमरे में वापस आता है तो वो देखता है कि उसका लैपटॉप टेबल से गायब हो गया था। वो ये देखकर शॉक हो गया था और तभी उसे किसी बच्चे के हंसने की आवाज आती है। जब वो गैलरी में जाकर चेक करता है तो उसे एक कमरे में एक लड़के का जूता पड़ा मिलता है। वो जूता थोड़ा जल रखा था। अभी वो सस्पेंस लुक के साथ उसे देख ही रहा था कि तभी बाहर गैलरी में उसका लैपटॉप धड़ाम से फर्श पर गिर जाता है और साथ ही उसे तेजी से कोई बच्चा हाथों के बल भागता हुआ नजर आता है। इस दिल दहला देने वाली घटना के बाद उसकी हालत खराब हो गई थी। वो फटाफट नीचे वाले फ्लोर पे जाकर चेक करता है कि आखिर कौन उसके साथ ये घटिया मजाक कर रहा है। नीचे वाले कमरे में उसे बहुत सारे स्कूल शूज मिलते हैं जिन्हें वो गुस्से में आकर कूड़े में फेंक देता है। अगले सीन में हम उसे सोते हुए देखते हैं और तभी अचानक कोई बाहर से उसका दरवाजा खटखटाने लगता है। वो ऑथर डरी हुई हालत में बाहर जाकर चेक करता है और वहीं उसे रास्ते में वही पन्नी पड़ी दिखती है जिसमें उसने उन शूज को फेंका था। वो नीचे झुक ही रहा था कि तभी कोई बच्चा उसके सामने से भागता है और दरवाजा खटखटाने की आवाजें आने लगती है और तभी उसका सामना कुछ बच्चों की आत्माओं से होता है जिन्हें देखते ही उसके होश उड़ जाते हैं और वो कमरे की तरफ भागता है, मगर वहां पड़े जूतों से टकराकर नीचे गिर पड़ता है। उसके चारों ओर वही स्कूल शूज पड़े थे। इसके बाद जैसे ही वो उठकर ऊपर देखता है तो उसे बहुत सारे बच्चों की आत्मा उल्टी लटकी दिखाई देती है और वो उसे मार डालती है। इसके बाद स्टोरी वापस प्रेजेंट में आती है और यहाँ जीवू मैनेजर से पूछता है कि उसके बाद उस ऑथर के साथ क्या हुआ, मगर वो मैनेजर उसका जवाब देने की बजाय उल्टा उससे सवाल करता है कि तुम अपने बारे में कुछ बताओ, तुम क्या करते हो। जवाब में जीवू उससे बताता है कि मैं हॉरर स्टोरीज के बारे में लिखता हूँ और यहाँ मैनेजर बड़ी अजीब तरह से उसे कहता है कि इस चीज का हमेशा ख्याल रखना कि तुम्हें किनसे बात करनी चाहिए और किनसे नहीं। अक्सर हमारी खुद की जिंदगी में भी वही सब होने लगता है जिसके बारे में हम सोचते हैं। मगर दोस्तों, इस वक्त जीवू को इससे भी बड़ी चिंता इस बात की थी कि उसे अपनी स्केचिंग पूरी करनी थी। अब वो मैनेजर उसे इस मेंशन की अगली कहानी सुनाता है जो कि 9th floor में रहने वाली फार्मासिस्ट की थी, जो काफी सुंदर दिखती थी। वो लड़की कमरा नंबर 907 में रहती थी। इसके बाद स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है और हम उसी फार्मासिस्ट को देखते हैं। वो शीशे के आगे बैठकर मेकअप कर रही थी। इस बीच उसके रेडियो पे एक ऐसे आदमी की खबर सुनने को मिलती है जो अपनी वाइफ और बच्चे का मर्डर करके मौके से फरार हो गया था। इस वक्त वो लड़की अपनी मॉम से फोन पे बात कर रही थी, जो कि उसे कहती है कि किसी के ऊपर आसानी से भरोसा मत करना और ना ही किसी के साथ रिलेशनशिप में आना, क्योंकि उन्हें भी उनके पति ने धोखा देकर छोड़ दिया था। मगर वो लड़की अपनी मॉम की बात सुनने के बजाय उनसे बहस करके फोन कट कर देती है। इसके बाद हम उसकी और उसके बॉयफ्रेंड की एक साथ क्लिक हुई पिक्चर को देखते हैं, यानी ये तो पहले से ही रिलेशन में थी। अब देर रात को उसका बॉयफ्रेंड उसके पास आता है, मगर उसका चेहरा देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने कुछ ना कुछ तो कांड किया है। जब वो लड़की उससे उसकी फटी पड़ी हालत के बारे में पूछती है तो वो कहता है कि मेरी वाइफ को हम दोनों के अफेयर के बारे में पता चल चुका है, इसलिए अब कुछ दिन तक मैं घर नहीं जा सकता, क्या मैं तुम्हारे साथ यहीं रुक सकता हूँ? ये सुनकर वो लड़की उसे कहती है कि तुम्हें पूछने की जरूरत नहीं है, तुम जब तक चाहो तब तक यहाँ रह सकते हो और हमें जल्दी शादी कर लेनी चाहिए। इसके कुछ देर बाद वो अपने काम पे चली जाती है, मगर वहाँ डिस्पेंसरी में दो पुलिस कॉप्स आकर उससे और उसके साथ काम करने वाली लड़की से उसी आदमी के बारे में पूछताछ कर रहे थे। उनसे पूछने के बाद उस लड़की को एक हैरान कर देने वाला सच पता चलता है। दरअसल उसके बॉयफ्रेंड ने उसे झूठ कहा था। सच्चाई तो ये थी कि रेडियो पे जो न्यूज चल रही थी वो किसी और की नहीं बल्कि उसके बॉयफ्रेंड की थी, जिसने अपनी बीवी और बच्चे को मार डाला था। मगर आगे सुनिए, ये बेवकूफ लड़की पुलिस को बताने के बजाय सीधा अपने रूम में चली जाती है। वहाँ उसे कोई उसके बाथरूम में नहाता हुआ दिख रहा था। जब वो उसे आवाज देती है तो बाथरूम में उसे उसके बॉयफ्रेंड की आवाज आती है, जो कि ये कह रहा था कि किसी को कुछ मत बताना। मगर वो लड़की घबराई हुई हालत में उसके बॉयफ्रेंड के खून के दाग धब्बों वाली शर्ट को छुपाने लगी। दरअसल उसका बॉयफ्रेंड बाथरूम से बस एक ही बात को रिपीट करने में लगा हुआ था कि किसी को मत बताना, इसीलिए वो चेक करने के लिए सहमी हुई धीरे धीरे आगे बाथरूम की तरफ बढ़ती है और तभी कोई उसके दरवाजे की घंटी बजाता है। दोस्तों, जब वो जाकर देखती है तो उसे उसका बॉयफ्रेंड बाहर खड़ा दिखता है, जिसे देखकर वो हैरान हो जाती है। वो बाहर खड़े उसके बॉयफ्रेंड को दबी हुई आवाज में अंदर बुलाकर उसे बाथरूम में खड़े आदमी को दिखाती है, जो कि अभी भी वहीं बात दोहरा रहा था कि आखिर बाथरूम के अंदर नहा कौन रहा था। वो अपने हाथ में एक हथौड़ा लेकर बाथरूम की तरफ बढ़ता है, मगर तभी हम देखते हैं कि कैसे उसने इसी हथौड़े से अपनी वाइफ को मार डाला था। अचानक उस फार्मासिस्ट लड़की के आसपास की दीवारें खून से भर जाती हैं और जो अंदर नहा रहा था वो कोई इंसान नहीं बल्कि एक आत्मा थी। वो उस लड़की की तरफ देखकर कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि किसी को कुछ मत बताना। दोस्तों, उसके इन्हीं वर्ड्स के साथ मैनेजर की ये दूसरी कहानी खत्म होती है और साथ ही आज की ये वीडियो भी। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना और आपको इस वीडियो का सबसे डरावना सीन कौन सा लगा ये भी मुझे जरूर बताना। अगर आपको इसका अगला पार्ट भी देखना हो तो प्लीज मेरे छोटू से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।